राज़तान के पूर्व सीम अशो गैलोत के OSD रहे लोकेश शर्मा ने कॉंग्रेस के खिलाफ मोर्चा कोल दिया है गैलोत सरकार पर एक बार फिर उन्होंने निशाना साधा है टीवी राज़तान से खास बाचीत लोकेश ने की और कहा कि गैलोत सरकार पर युवाओं के साथ अन्याय हुआ और पेपर लीक में पिछली सरकार के कई RPSC सदस्य और कई मंत्री और मुख्यमंत्री भी जिम्यदार है लोकसभा में टिकेट बटवारे को लेकर कॉंग्रेस की उन्होंने खुली आलोशना की है लोकेश ने कहा कि जो टिकेट मांग रहे हैं उनको नहीं दिया जा रहा और जो नहीं चाहते उन्हें जबरदस्ती कॉंग्रेस टिकेट देकर मैदान में उतारी है और कॉंग्रेस कुछ लोगों के पीचे से मटकर रह गई है चुनाव से पहले एक दल से दूसरे दल में जाने का जो सिलसला है वो लगातार देखने को मिलता है लेकिन कई बार कयास है वो लोगों के दोरा लगाए जाते हैं राजमितिक गलियारों में कि जो नेता है वो एक पार्टी को छोड़कर दूसरी दल के अंदर शामिल होंगे मेरे साथ मौझूद हैं लोग के सर्माजी जो की पुरुवरती सरकार के अंदर मुख्यमंतरी के OSD की तोर पे जो काम किया था लेकिन अब लगातार वो सुर्खियों में इसलिए है क्योंकि जिस तरीके से उनके बयान आ रहे हैं उन बयानों को लेकर वो लगातार सुर्खियों में बने होंगे जिस सबसे पहले तो आपका आए टीवी में स्वागत है मुश्कार क्या कहेंगे क्योंकि बयान जो आपके हैं लगातार सुर्ख्यां बट और रहे हैं और जिनके साथ आपने काम किया उनके खिलाफ आप जिस तरीके से कह सकते हैं कि आपके बयान आते हैं और उनको लेके लगातार आप सुर्ख्यां में आते हैं क्या कहेंगे देखिए सबसे पहले तो ये कहना चाहता हूँ कि ये जो खिलाफ शब्द है ये कहीं माइने नहीं रखता मैंने कभी किसी के खिलाफ नहीं बोला, किसी का विरोध नहीं किया जब हम विदान सबाद चुनाओं के परिणाम आए और परिणामों के बाद जो मैंने बात कही वो एक भावना थी और वो जो कुछ भी मैंने लिखा था सोचल प्लेटफर्मस पे, सोचल मीडिया पे उसमें मैंने कारण बताये थे कि क्या-क्या परिसितियां रही यहां एक मात्र राज़स्थान ऐसा प्रदेश था जहां सरकार की वापसी होने की सथ-प्रतिशत संबावना थी लेकिन किन की वज़ों की कारण हम वापस सरकार में नहीं आ पाए मैंने वो भावना व्यक्त की थी लेकिन बहुत से लोग है जो ये सोचते हैं कि मैं अशोग गैलो जी की खिलाफत कर रहा हूं उनके साथ मैंने काम किया है और वो जो सचाई जिसको मैंने उस दिन बोला वो पहले क्यों नहीं बोली तो उसका बड़ा सीधा सा जवाब है कि जिस जिस्मेदारी से मैं बंधा हुआ था उसकी अपनी मर्यादाएं होती हैं उसकी अपनी सीमाएं होती हैं और सीमाओं में रह के बात की जाती है आप सभी को ध्यान होगा कि मैंने साड़े साथ बजे बाद जब मुख्य मंतरी जी ने गवर्नर हाउस जाके अपना इस्तीफा दे दिया उसके बाद मैंने अपनी भावना व्यक्त की क्योंकि अगर इन सब चीजों को मैं पहले लिखता या पहले उजागर करता तो मेरी पार्टी को नुकसान होता यह थे लोके सरमा जो की पूरोवर्टी सरकार के अंदर O.S.D. की तोर पर लगातार काम किया और अब जो पूरोवर्टी सरकार के कारिकाल के दर्मयान जिस तरीक से चाहे वो टिक्टों के बंटवारे का मामला हो या फिर अन्य जो पेपर लिग से जुड़े हुए मुद्धे हो इन तमाम मुद्धों को लेकर लगातार पिसली सरकार या निया सोगहलो सरकार पर लगातार हमला बोलते हुए नजर आ रहे जैपूर से जसराज के साथ विरेंदर सिंग सिखावत रंडी टिवी